नमस्कार दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया गया है? आपके ऑप्शन है दो मार्च, चार मार्च, तीन मार्च या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है बी, चार मार्च, यानी चार मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया गया है। इसके अलावा एक मार्च को शून्य भेदभाव दिवस और तीन मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस मनाया गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहाँ पर, किस जगह पर युवा उत्सव की शुरुआत की है? युवा उत्सव कहाँ पे शुरू किया है? केंद्रीय मंत्री हैं ये अनुराग ठाकुर। तो इसके ऑप्शन है आईआईटी मुंबई, आईआईटी दिल्ली, आईआईटी कानपुर या आईआईटी रोपड़। तो इसका सही उत्तर है आईआईटी रोपड़। जी हाँ, आईआईटी रोपड़ जो है इसका सही उत्तर होगा, डी ऑप्शन इसका सही उत्तर है। और जब बात आईआईटी की चल रही है, आईआईटी रोपड़ जो है पंजाब में है। बात आईआईटी की हो रही है तो नेक्स्ट जनरेशन फ्यूल्स पर आईआईटी मद्रास है, उसने डेनमार्क के साथ साझेदारी की है। इसके अलावा आईआईटी मद्रास इसरो के लिए स्पेस फ्लाइट प्रशिक्षण मॉड्यूल विकसित करेगा। इसके अलावा आईआईटी मद्रास ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार जीता है। नासा जो अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी है अमेरिका की, और आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने अंतरिक्ष स्टेशन में सूक्ष्म जीवों का, जो बहुत छोटे-छोटे जीव हैं, उनका अध्ययन किया। इसके अलावा आईआईटी कानपुर ने निर्माण त्वरक कार्यक्रम शुरू किया। बहुत ही अच्छा लग रहा आप लोगों को, तो आप लोग अगर आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आप मेरे वीडियो पे नए हैं और पहली बार आए हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारतीय सेना किस देश की सेना के साथ फ्रिंजेक्स 23 में भाग लेगी? भारतीय सेना किस देश की सेना के साथ फ्रिंजेक्स 23 में भाग लेगी? आपके ऑप्शन है जर्मनी, जापान, फ्रांस और रूस। तो इसका सही उत्तर है सी, फ्रांस। जी हाँ, ये एक युद्ध अभ्यास है जो भारतीय सेना और फ्रांसीसी सेना एक साथ इस युद्धाभ्यास में हिस्सा लेगी। भारतीय सेना और फ्रांसीसी सेना सात और आठ मार्च को संयुक्त सैन्य अभ्यास फ्रिंजेक्स 23 में भाग लेंगी। इसका उद्देश्य, जो ये फ्रिंजेक्स 23 है, उसका उद्देश्य दोनों दलों के बीच अंतर संचालन, समन्वय और सहयोग की भावना को बढ़ाना है।
अभ्यास के लिए एक विषय है, विषय का नाम है विवादित वातावरण में मानवीय सहायता और आपदा राहत अभियान पर आधारित है। इसके अलावा फ्रांस और भारतीय नौसेना ने इससे पहले भी 16 से 20 जनवरी 2023 तक एक द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास वरुण 2023, बहुत इंपॉर्टेंट है, वरुण 2023 में भाग लिया था। इसके अलावा भारत और फ्रांस ने 26 अक्टूबर से 12 नवंबर 2022 तक जोधपुर में गरुड़ सेवन, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण अभ्यास हुआ था, गरुड़ सेवन, ये कई परीक्षाओं में पूछा भी गया गरुड़ सेवन। तो इसमें जो है भारत और फ्रांस की जो सेनाएँ हैं उन्होंने भाग लिया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, महिला प्रीमियर लीग 4 मार्च 2023 को कहाँ शुरू हुई? महिला प्रीमियर लीग यानी डब्ल्यू पी एल, जो कि I P L की तर्ज पे खेली जा रही है। इसको ऑप्शन आपके हैं नवी मुंबई, कोलकाता, चेन्नई या लखनऊ। तो इसका सही उत्तर है ए, नवी मुंबई। यानी महिला प्रीमियर लीग 4 मार्च 2023 को नवी मुंबई से शुरू हुई। अब इसके बारे में कुछ तथ्य जान लेते हैं। बीसीसीआई ने मशहूर इंडियन प्रीमियर लीग, आईपीएल का ही ये वर्जन है, उसी की तर्ज पर महिला प्रीमियर लीग का आयोजन किया। लीग के पहले संस्करण में कुल 5 टीमें हैं। पहली टीम है मुंबई इंडियंस एमआई, दूसरी टीम है रॉयल चैलेंजर बंगलोर आरसीबी, तीसरी है दिल्ली कैपिटल्स डीसी, चौथी है यूपी वॉरियर्स यूपीडब्ल्यू और पांचवी गुजरात जायंट्स। गौरतलब है टूर्नामेंट का फाइनल मैच 6 मार्च 2023 को मुंबई के ब्रेबोर्न स्टेडियम में खेला जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, जेरडेन के संकीर्ण मुंह वाले मेढक को किस स्थान पर फिर से देखा गया है? एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसके संभावनाएं अच्छी खासी हैं। इसका ऑप्शन है पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, धौला घाट या गंगा घाट। तो इसका सही उत्तर है पश्चिमी घाट। जी हाँ, पश्चिमी घाट पर जेरडेन के संकीर्ण मुंह वाले मेढक को देखा गया है। ये जो है 89 वर्षों के बाद इस मेढक को देखा गया है, जिसका संकीर्ण मुंह वाले मेढक, जिसको जो है यूपेरोडोन मोन्टानाइश कहा जाता है। आखिरी बार इसे 1934 में अध्ययन के लिए देखा गया था, उसके बाद से इस मेढक को नहीं देखा गया है। इस मेढक को एक पर्वतीय प्रजाति माना जाता है और मुख्य रूप से 800 से 1700 मीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। इस प्रजाति के मेढक को आई सी आई you C N सूची में खतरे के करीब के रूप में वर्गीकृत किया गया है, यानी इसको बिल्कुल खतरे के करीब माना गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न है, हाल ही में आईफोन बनाने वाली कंपनी फॉक्सकॉन ने किस राज्य में एक अरब डॉलर का निवेश करने का डिसीजन लिया है? ऑप्शन है उड़ीसा, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है कर्नाटक। जी हाँ, कर्नाटक में ये जो आपका कर्नाटक राज्य है, इसमें जो आईफोन बनाने वाली कंपनी है फॉक्सकॉन, वो एक अरब डॉलर का निवेश करेगी। बात हुई है कर्नाटक की, तो कर्नाटक को जान लेते हैं। कर्नाटक में प्रधानमंत्री मोदी ने शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है, अभी हाल ही में हुआ है। इसके अलावा कर्नाटक सरकार ने अमृत नगर उत्थान योजना की घोषणा की है। आगे और जानते हैं, कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं। और सबसे बड़ी बात, कर्नाटक में एशिया का, भारत का नहीं, एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हाल ही में कहाँ पर एमएसएमई औद्योगिक प्रदर्शनी और मेले का उद्घाटन हुआ है? आपके ऑप्शन है मुंबई, कोटा, कोलकाता या भोपाल। तो इसका सही उत्तर है कोटा। जी हाँ, कोटा में हाल ही में एमएसएमई औद्योगिक प्रदर्शनी और मेले का उद्घाटन हुआ है। अगला प्रश्न है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश पर तेल और पेट्रोकेमिकल से संबंधित नए प्रतिबंध लगाए हैं? आपके ऑप्शन है यूक्रेन, रूस, पाकिस्तान या ईरान। तो इसका सही उत्तर है डी, ईरान। जी हाँ, अमेरिका ने हाल ही में ईरान पर नए नए प्रतिबंध लगाए हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में टाटा स्टील माइनिंग में स्वच्छ ईंधन प्राप्त करने के लिए किसके साथ समझौता किया गया है? आपके ऑप्शन है बीपीसीएल, एचपीसीएल, गेल या ओएनजीसी। तो इसका सही उत्तर है गेल। जी हाँ, टाटा स्टील माइनिंग में स्वच्छ ईंधन प्राप्त करने के लिए गेल के साथ समझौता किया गया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने फरवरी 2023 में जीएसटी संग्रह में 40 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है? आपके ऑप्शन हैं उड़ीसा, केरल, कर्नाटक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है उड़ीसा। जी हाँ, उड़ीसा में जीएसटी संग्रह में 40 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। बात हो रही उड़ीसा की, तो उड़ीसा के बारे में और जान लें। उड़ीसा में हाल ही में तीन जिलों में सोने की खानें मिली हैं। इसके अलावा उड़ीसा का पहला एग्री चैटबॉट अमा क्रुसाई उड़ीसा में लॉन्च किया गया है, जो कि भारत का पहला एग्री चैटबॉट है। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पंद्रहवें हॉकी पंद्रहवें हॉकी विश्व कप का उद्घाटन कटक उड़ीसा में हुआ है। पंद्रहवें है, मैं नहीं।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला बांस बैरियर लगाया है? बांस बैरियर, बैरियर, बैरियर यानी जो रोकने के लिए लगाते हैं, बांस बैरियर लगाया है, किस देश ने लगाया है? तो वो बांस बैरियर जो है, बेरिया नहीं है, बांस बैरियर है। आपके ऑप्शन है फ्रांस, कनाडा, भारत या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है भारत। जी हाँ, भारत ने हाल ही में दुनिया का पहला बांस बैरियर लगाया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री माणिक साहा ने इस्तीफा दे दिया है? आपके ऑप्शन है असम, पंजाब, त्रिपुरा या मणिपुर। तो इसका सही उत्तर है सी, त्रिपुरा। जो है मणिका, माणिक साहा जो है त्रिपुरा के मुख्यमंत्री थे, जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दिया है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, हाल ही में नागालैंड के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? जैसा कि आपको पता होगा, अभी हाल ही में नागालैंड में चुनाव हुए हैं, तो उन चुनावों में कौन जो है हमारा नागालैंड का मुख्यमंत्री बना है? तो आपके ऑप्शन है मालिक साहा, आशीष कुमार साहा, सेवली साचू या नेफ्यू रियो। तो इसका सही उत्तर है डी, नेफ्यू रियो। नेफ्यू रियो हाल ही में नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न क्या है, कल एक हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि हाल ही में जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित की गई है, जिसके चार ऑप्शन थे नई दिल्ली, भोपाल, कोलकाता और लखनऊ। तो इसका सही उत्तर था नई दिल्ली। नई दिल्ली इसका सही उत्तर था। अब आज का प्रश्न जिसको आप कमेंट करके बताएंगे, अब आपके सामने। हाल ही में किस देश ने 2022 नोबेल शांति पुरस्कार विजेता एलेस बालियात्स्की को 10 साल की सज़ा सुनाई है? आपके ऑप्शन हैं बेलारूस, स्पेन, स्वीडन या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट के माध्यम से बताएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप एक बार लाइक करना न भूलें। धन्यवाद।